हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो छठ पूजा ख़त्म होने के बाद हम लोग रांची आए हुए चार दिन हो गए हैं और इसके बीच में कोई वीडियो शूट नहीं हो पा रहा था क्योंकि थोड़ा हो गया था हमारे साथ दुर्घटना। तो घर पे जिस दिन हम लोग लौटने वाले थे उस दिन मधुमक्खियों ने अटैक कर दिया था हमारे ऊपर, तो थोड़ा फेस ख़राब हो गया था, मतलब स्वेलिंग हो गया था। अभी भी स्वेलिंग है आंखों के नीचे तो बहुत ज़्यादा था। आज फोर्थ डे है, संडे को काटा था, आज वेडनेसडे है, तो थोड़ा सा राहत है, दवा लेना पड़ा तो अब ठीक है। इसलिए बीच में कोई वीडियो नहीं बना पा रही थी या फिर कोई अपडेट नहीं दे पाई थी। लेकिन इन दिनों में जो तहलका मचा हुआ है यूट्यूब में, मैं उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ बात करने आई हूँ। वो इसलिए, अब आप लोग तो व्यूअर्स आप लोग देखने वाले हैं, लेकिन मैं तो यूट्यूब पे वीडियो बनाने वाली हूँ, मैं कंटेंट क्रिएटर हूँ। अब मुझे यूट्यूब से परहेज होने लग गया है, मतलब अब सोचना पड़ रहा है कि यूट्यूब पे हम लोग क्या करें, है ना। आप देख रहे होंगे, जहाँ देख रहे होंगे बस कंट्रोवर्सी चल रहा है, बस लोग व्यूज के लिए न जाने क्या क्या कर रहे हैं। और जब ये सारी चीज़ें सामने आती है ना तो किसी चीज़ के ऊपर से विश्वास उठ जाता है, चाहे वो यूट्यूब हो, चाहे इंसान हो, चाहे दोस्ती हो, चाहे कुछ भी हो। मैं ये, ये इस तरह के वीडियोज कभी नहीं बनाती थी, मेरा इस तरह का कंटेंट होता ही नहीं है। मेरा चैनल बहुत पुराना है, ग्रो हो रहा है चाहे नहीं आ रहा, व्यूज हो रहा है चाहे नहीं हो रहा है, मैं इन सब चीज़ों से बहुत दूर रहती थी, इन सब चीज़ों में पढ़ती ही नहीं थी। लेकिन किसी चीज़ का होता है ना लिमिट क्रॉस होना, वो लिमिट क्रॉस हो चुका है। कई बार कई मुद्दा पे कंट्रोवर्सी लोग करते हैं, आते हैं, लड़ते हैं, झगड़ते हैं, फिर दोस्ती करते हैं, फिर दुश्मनी करते हैं, सारी चीज़ें रिपीट टू रिपीट होते रहती है। लेकिन इस बार जो हुआ है ना वो कुछ बड़ा ही है। इन मतलब कि लोग सालों से जो होता है ना ऑडियंस के, पब्लिक के आंखों में धूल झोंक रहे थे, बेवकूफ़ बना रहे थे, उल्लू बना रहे थे, लोग पब्लिक उल्लू बन रहे थे, आसानी से बन रहे थे। क्यों? क्योंकि वो बेचारी है, बेचारे के हस्बैंड नहीं है, बेचारे के बच्चे हैं, मतलब कई तरह, चाहे वो, मैं यहाँ किसी का नाम नहीं लूँगी, लेकिन एक नहीं कई हैं जिनके पति नहीं है, जिनके बच्चे छोटे हैं, जिनके सास ससुर ने निकाल दिया है। वो ऐसी कहानी ले लेके आ रहे हैं जो सालों से कहीं कहानी नहीं था। वो बेचारी सब कुछ झेल रही थी और आज वो बेचारी को ऐसा क्या जरूरत पड़ गई कि सारा चीज सोशल मीडिया पे बताना पड़ रहा, बोलना पड़ रहा है, चाहे वो मरे हुए पति के बारे में बोल रहे हैं, चाहे ससुर के बारे में बोल रहे हैं, चाहे दोस्त के बारे में बोल रहे हैं, अपनी बहन जैसी दोस्त के बारे में बोल रहे हैं। मतलब ऐसा खिचड़ी बना के रख दिया ना यूट्यूब को, पता नहीं लोग क्या बना के रख दिए। सिर्फ व्यूज और पैसों के लिए कोई भी कुछ भी बोल रहा है और किसी भी चीज में कोई भी कूद रहा है। अब कई सपोर्टर हो सके तो मेरे भी इस वीडियो के नीचे आके कमेंट कर सकते हैं, उल्टा सीधा बोल सकते हैं कि आप भी वही कर रहे हो। मैं वो नहीं कर रही हूँ, मैं आपको ये बोल रही हूँ कि इन सब चीज़ों से दूर रहो भैया, ऐसे वीडियोज़ को बाइकआउट करो, बल्कि यूट्यूब को ही बाइकआउट करो। मेरे वीडियोज़ नहीं पसंद आते मत देखो, मैं तो सामने से कहती हूँ कि मत देखो वीडियो जो अच्छे नहीं लग रहे हैं, क्योंकि होता है ना कि आप पूरे दिन इस तरह के माहौल में रहते हो, आप दो नहीं चार नहीं दस वीडियोज इस तरीके के देखोगे ना, आपका भी माइंडसेट उसी तरह का हो जाएगा।
मैं किसी को फॉलो नहीं करती हूँ क्योंकि हम जैसे लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता, खुद का वीडियोज बनाने के लिए टाइम नहीं होता, वीडियोज देखें कहाँ। लेकिन आजकल जो चल रहा है ना, आप यूट्यूब खोलो नहीं कि होम पेज पे वही वीडियो आ रहे हैं, चाहे आप देख रहे हो नहीं देख रहे हो, होम पेज पे आ ही रहा है। यूट्यूब भी रिकमेंड करता है, लोगों का दो दो घंटा में मिलियन मिलियन व्यूज आ रहे हैं, वो यो वो क्यों नहीं डालेंगे वीडियो? वो एक एक दिन में चार चार वीडियो डाल रहे हैं, दस दस लाइव कर रहे हैं, हाँ तो वो करेंगे। लेकिन मेरा बस इतना कहना है कि ये सब चीज़ों से बच के रहो। आज तक जिसको आप देवता समझते थे, देवी समझते थे, बेचारी समझते थे, बहन समझते थे, दीदी समझते थे, वो देखो आज क्या कर रहे हैं। मतलब इन लोगों का जो दोस्ती है चाहे दुश्मनी है ना, सिर्फ और सिर्फ अपने फायदे के लिए है बस। किसी के बारे में ये लोग कुछ नहीं सोचते हैं कि मेरा जो ऑडियंस है वो आ, कितना हमको मानता है, कितना चाहता है, कितना दिल से, कितना मन से हमको देखता है और हमको पसंद करता है, हमारी चीज़ों को मानता है। मतलब ऐसा होता है ना कि जैसे फैमिली रिलेशन बन जाता है। मैं जानती हूँ मेरा चैनल इतना पुराना है, चाहे वो कुकिंग वाला चैनल हो चाहे व्लॉगिंग वाला। व्लॉगिंग मेरा बहुत ज़्यादा वायरल नहीं, इसलिए वायरल नहीं है, चाहे इसीलिए डेवलप नहीं हुआ है क्योंकि मैं ये सब चीज़ों से दूर रहती हूँ। जो जहाँ तक कंट्रोवर्सी का बात है, लड़ाई झगड़े की बात है या फिर कंटेंट की बात है ना, तो किसी के पास कंटेंट की कमी नहीं होती है क्योंकि सबके पास फैमिली है और सबके पास फैमिली प्रॉब्लम है, सबके पास दोस्ती आ रही है और सबके पास सब चीज़ है। जो करना चाहता है, जो चाहता है कि ये सब चीज़ करके फालतू मुद्दों को बाहर निकाल के हम वायरल हो, वो कर रहे हैं और वो हो भी रहे हैं, ठीक है। मैं यहाँ बस इतना कहना चाहती हूँ कि इन सब पचड़ों में मत पड़ो, इसलिए नहीं पड़ो क्योंकि ये सारी चीज़ों में यदि आप रहोगे ना, एक ही एक ही जैसा वीडियो देखोगे, इन पे जरूर से ज़्यादा भरोसा करोगे, इनका तो नुकसान कुछ नहीं हो रहा, इनका तो फायदा ही फायदा है क्योंकि ये नोट छाप रहे बैठ के, नुकसान आपका होगा क्योंकि इस तरह के आप 10-10 मिनट के, 20-20 मिनट के, एक-एक घंटा के वीडियोस देखोगे, समय भी आपका जाएगा, उन वीडियोज को देख के आपका दिमाग भी खराब होगा और आपका मेंटलिटी भी कहीं ना कहीं उस तरीके का हो जाएगा, है ना। तो आंख बंद के भरोसा किसी पे मत करो कि जिसका भी वीडियोज आपको ऐसा लग रहा है कि ये थोड़ा बकवास है, होता है ना, कई बार होता है, मैं भी बहुत सारे वीडियोज ऐसा कभी आ जाता है, देख लेती हूँ कि ये तो बेकार है, तो वहीं के वहीं मैं उस वीडियो को बंद करती हूँ, आगे मैं बढ़ती हूँ नहीं, चाहे उसको फॉलो करना, उसका दूसरा वीडियो देखना बिल्कुल भी नहीं। हाँ, लगता है कभी कभार एक दो क्रिएटर ऐसे हैं जो कि बेचारी बन के उनके साथ बहुत बुरा हुआ, तो उस टाइम हम लोग को भी तकलीफ लगा था, वैसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो तकलीफ लगता है। लेकिन वही क्रिएटर्स जब आज पता पड़, पड़ रहा है कि एक साल दो साल के बाद वो इतना ड्रामा बुरा हुआ है नो डाउट, लेकिन उस चीज को एज ए कंटेंट दिखाना, एज ए उसको कंटेंट बना देना, जो उनके साथ घटना हुआ है उसको कंटेंट बना के वीडियो अपलोड करना, उसके बारे में उल्टी सीधी बातें करना और उससे पैसे छापना, ये गलत है।
मेरा कहना है हर घर में दुख है, तकलीफ है, लड़ाई है, झगड़ा है, क्या हमारे घर में नहीं है? मैं यदि अपने घर के लड़ाई झगड़े ले आऊँ ना तो मैं लखपति बन जाऊँ, मैं बता दे रही हूँ सामने से। सबके घर में, मैं अपने घर की बात नहीं हूँ, सबके घर में सा, ये सारी चीजें होती हैं। लेकिन मैं कहूँगी कि सिर्फ हमको लगता है twenty to thirty percent blogger या फिर यूट्यूबर हैं जो इस तरह के बकवास में विश्वास रखते हैं और करते हैं और पैसा छापते हैं। सब नहीं है, सब जेन्युइन ब्लॉग बनाते, बहुत ब्लॉगर हैं, कमी नहीं है। आजकल यूट्यूब में इतना कंपटीशन है कि हम लोगों का काम करना मुश्किल हो रहा है, ठीक है। इतने यूट्यूबर और अच्छे अच्छे हैं। व्लॉगिंग कहाँ से शुरू हुआ था? फ्लाइंग बिस्ट व्लॉगर थे, ठीक है, ठीक है, वो लोग व्लॉगर थे जिनके कंटेंट में कुछ नहीं होता था। हाँ, सौरभ जोशी है, ये सब क्यों फेमस है? ये लोग तो नहीं दिखाते अपने घर के लड़ाई झगड़ा या फिर इधर उधर की लड़ाई बातें, कुछ नहीं। ये सब बातों को दबा के ऑफलाइन भी मैटर को सेटल डाउन कर सकता था लोग, लेकिन नहीं करता है ना, और सब कुछ ऑनलाइन करना है। क्यों? क्योंकि करना तो है ही और बकवास करना है और पैसे छापना, दो दो फायदा हो रहा है। एक तो सामने वाले से हमारी लड़ाई भी हो जा रही है, बात भी क्लियर हो रही है और पैसे भी छाप रहे हैं, ठीक है। तो इन लोग का फायदा करवाना आप लोग बंद करो ये सबसे। और पता है सबसे बड़ी बात क्या है ना कि ये सारी चीजें जो रायता फैला हुआ है ना, वो लोग खुद ही फैलाए हैं और खुद ही समेटेंगे। सिर्फ दस दिन, दस से पंद्रह दिन के बाद देखना, जो आज दुश्मन बन बैठे हैं ना एक दूसरे के, वो फिर सब दोस्त यार बन जाने हैं। क्योंकि ये ये जो है आज ये रायता फैलाए, इस तरह का बना के रखे हैं कंटेंट ना, व्यूज आ रहा है। कल के दिन यही लोग जो अपने आप को बड़े बड़े ब्लॉगर मानते हैं ना, नॉर्मल सा लाइफ दिखा दे अपना, नॉर्मल रूटीन दिखा दे, जो व्लॉगिंग होता है कुछ पॉजिटिविटी दिखा दे अपने चैनल पे, अपने वीडियोज में, देखो उनके चैनल पे व्यूज नहीं आएगा। और नहीं व्यूज आता है, इसीलिए ये सब बकवास करते हैं, इस तरह की बातें करते हैं। जो सालों से, पाँच साल से, दस साल से राज छुपा के रखे अपने ससुर की, पति की, इसकी, उसकी, वो सारे राज दोस्ती यारी की, बहन के, भाई की, वो सारे निकल आते हैं ऐसे टाइम पे। हाँ, और ये सब देखो कितने बड़े खिलाड़ी होते हैं। यदि इनको यूज नहीं करना होता है एक दूसरे को, या फिर एक इतने गहरे रिश्ते को यूज नहीं करना होता है, तो ये हर चीज का सबूत कहाँ से लेके रखते हैं? मतलब मैं आपसे बात कर रही हूँ, मुझे पता है कि इस बात को, इस कॉल को हमको कहाँ यूज करना है, इसलिए कॉल को रिकॉर्ड पे डाल के लोग बात करते हैं। एक एक मैसेज का स्क्रीनशॉट लेके बैठते हैं ताकि उस चीज को आज के दिन वो यूज कर सके और यूज कर रहे हैं। मतलब सामने वालों को यदि सीधा साधा है ना, यदि मा, मासूम है तो वो आज फंस रहा है इस सब चीज में कि भैया मुझे तो पता ही नहीं था कि मेरे इस बात को किस तरीके से लोग यूज करेंगे। यदि हम आप बात कर रहे हैं, आप यदि चार बात भी बोल रहे हो किसी मैटर के, किसी पर्सन के बारे में, यदि मैं एक बात भी अपना बोल रही हूँ ना, तो उस बात को लोग एज ए प्रूफ रख लेते हैं कि सामने वाले ने आपके लिए ये बोला था, एज ए रिकॉर्ड रख रहे हैं। तो ये सब क्या है, गेम ही तो है।
अपने घर में लड़ाई हो रही है, लोग उसका रिकॉर्ड रख रहे हैं। कल के दिन हम दुनिया को दिखा सके, यूट्यूब पे डाल सके, सोशल मीडिया पे डाल चुके डाल सके। तो ये सब क्या है? ये सब बहुत बकवास चल रहा है। यूट्यूब में लोग गंदगी मचा के रख दिए हैं। अब ये सब चीज़ों से ना, जो हम जैसे लोग हैं जो सिंपल सीधा काम कर रहे हैं, अपना आराम से, फ़ायदा हो रहा है नहीं हो रहा है, हम अपना कंटिन्यू मेहनत कर रहे हैं, जब जो होना हो वो हो। ये पैतरेबाजी नहीं करते हैं। उन सब जैसे लोगों के लिए ना बहुत मुश्किल हो गया है, क्योंकि सारा का सारा ऑडियंस तो इनके पीछे भाग रहे हैं ना, इनके बकवास सुन रहे हैं, पता नहीं क्यों, और वो बकवास सुन सुन के अपना दिमाग, अपना समय खराब कर रहे हैं। तो मैं कहूँगी ज़्यादा मत पढ़ो, ज़्यादा किसी को बेचारी बोलने का या फिर किसी के लिए आंसू बहाने का, टेंशन लेने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये सारे सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, एक दिन सब एक ही थाली में खाएंगे। आज भले एक दूसरे को गाली दे दें, कुछ भी कर लें, किसी का कुछ नहीं बिगड़ना है, ये मैं गारंटी के साथ कह देती हूँ, ठीक है। मैं बस इतना ही कहूँगी, मैंने बहुत साल पहले ज्योतिश्री के बारे में वीडियो बनाया था, उनके साथ गलत हुआ था। वो हमारी झारखंड की एक लड़की थी, तो उसमें लोगों ने बहुत सपोर्ट किया था। एक दो लोगों ने ये भी बोला था कि आप क्या कर रहे हो, अभी व्यूज के लिए कर रहे हो। मैं व्यूज के लिए नहीं कर रही हूँ, व्यूज आए नहीं आए, मेरे में सौ दो सौ से ज़्यादा व्यूज नहीं आता। इसमें यदि पाँच सौ व्यूज चल जाए मेरा कुछ नहीं होगा, क्योंकि मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं, कोई पैसे नहीं कमा रही हूँ मैं इससे, ठीक है। लेकिन मेरी क्या आदत है ना कि चाहे फैमिली हो चाहे बाहर हो कहीं भी हो, कुछ गलत होता है ना तो मैं चुपचाप नहीं, मैं चार पाँच दिनों से देख रही हूँ। मेरा फेस अभी वो स्थिति में नहीं था कि मैं वीडियो बना पाऊँ, बहुत ही बुरा स्थिति में था, तो मुझे रहा नहीं जा रहा था। मैं सोची कि आज ये बोलती हूँ कि लोगों को बेवकूफ़ बनाना बंद करो। और सबसे पहली बात तो मैं ऑडियंस से, पब्लिक से कहना चाहूँगी कि आप लोग बेवकूफ़ बनना बंद करो, मत देखो। हम, मैं ये नहीं कर रही कि उनके वीडियो छोड़ के हमारी वीडियो देखो, मत देखो। किसी जो अच्छा लगे, जिससे आपको कुछ सीखने को मिल रहा है ना, जिससे, जिस वीडियो से आपको थोड़ी पॉजिटिविटी मिल रही है कि हाँ खुशी मिल रहा है, मन को सुकून मिल रहा है, अच्छा लग रहा है, आपके आंखों को, आपके मन को अच्छा लग रहा है, वो चीज़ देखो। वो तो हम नॉर्मल ऐसे भी किसी को भी बोलते हैं कि काम वही करो जो आपके मन को, आपके दिल को अच्छा लगे, ठीक है। तो क्यों ऐसे बकवास लोगों को फॉलो करना और ऐसे बकवास लोगों को पसंद करना, देखना, उनके व्यूज बढ़ाना, उनको फायदा पहुंचाना, क्यों? उनको कोई मतलब नहीं लगा है कि आपको कितना ठेस लगा, आप कितना विश्वास करते थे, आज उन आप, आ, उन आज आपके पीठ के पीछे इतना बड़ा गेम कर रहे हैं, हा? जो सामने की सती सावित्री बनती थी सब, देख लो आज क्या कर रही हैं सब। तो ये सब बंद करो। सबसे मैं बोल रही हूँ कि ये सब चीज़ सही नहीं हो रहा है यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे सबको ही है, बड़े से लेकर बच्चे सबको ही है। बहुत गलत मैसेज जा रहा है हमारे समाज में। ये सब बंद करो, बस मैं ये ये गंदगी मचाना बंद करो।